Hello dear student, welcome back to my channel, it's me Poonam Aswal. तो आज हम क्वेश्चन आंसर करेंगे Gravitation की, जो कि Part 4 वीडियो है। इससे पहले मेरी 3 वीडियो अपलोड हो चुकी है, अगर आपको देखना है तो आप मेरी प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं इसी चैप्टर की, जो कि 3 वीडियो है। तो चलिए देखते हैं कि जो Part 4 वीडियो है उसमें क्या पूछा गया है, जो कि क्वेश्चन नंबर 17 से स्टार्ट है। तो क्वेश्चन 17 में पूछा गया है, A stone is allowed to fall from the top of a tower 100 meter high and at the same time another stone is projected vertically upward from the ground with a velocity of 25 meters second. Calculate when and where the two stone will meet. Question का मतलब है कि कोई पत्थर है, कोई स्टोन है, उसे 100 मीटर ऊंची किसी टावर की चोटी से गिराया गया है और उसी समय कोई दूसरा पत्थर भी 25 मीटर सेकंड के वेग से वर्टिकली अपवर्ड में ऊपर की ओर फेंका जाता है। पहले क्या किया जाता है, 100 मीटर ऊंची किसी टावर की चोटी से नीचे गिराया जाता है और 25 मीटर सेकंड के वेग से वर्टिकली अपवर्ड में ऊपर की ओर फेंका जाता है। तो आपको कैलकुलेट ये करना है कि जो दोनों स्टोन है वो कब और कहाँ पर मिलेंगे। तो आंसर है, Here height of the tower is 100 meter. Now suppose the two stone met at a point P which is at height x above the ground. मतलब सपोज ये एक ग्राउंड है, ओके, ऊपर, अ, किससे, टावर की चोटी से एक स्टोन फेंका जाता है। तो जब वो स्टोन फेंका जाता है तो वो कितनी ऊंचाई से फेंका जाता है, 100 मीटर से, ठीक है। अब उसी समय कोई दूसरा पत्थर जो कि ऊपर की ओर फेंका जाता है, ये वाला जो 100 मीटर वाला था वो ऊपर से नीचे की ओर फेंका गया है, जो दूसरा स्टोन है वो क्या किया गया है, ऊपर की ओर फेंका गया। जब ऊपर की ओर फेंका गया तो वो कितने वेग से फेंका गया, 25 मीटर सेकेंड से, इतने से फेंका गया। तो हमें क्या निकालना है, हमें ये निकालना है कि जो वो दोनों स्टोन है, ये वाला स्टोन भी और ये वाला स्टोन भी, ये दोनों स्टोन कब और कहाँ मिलेंगे आपस में, हमें ये बताना है। तो ठीक है, तो हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे, हम ये करेंगे कि जो हमने, अ, बनाया था कि ऐसे बनाया था और ये 100 था, तो हम इसको, जो ये दूसरा स्टोन है जो कि 25 मीटर सेकंड के वेग से वर्टिकली अपवर्ड में ऊपर की ओर फेंका गया है, इस स्टोन को हम एक्स मान लेंगे।
ठीक है, क्या मान लेंगे x, तो हमारी हाइट निकलेगी। अभी तो हमारी हाइट क्या है, हमारी हाइट एक स्टोन की तो कितनी है, 100 मीटर है। जो दूसरा का है हम उसे क्या कर देंगे, x मान लेंगे। ठीक है, तो यानी हम क्या करेंगे, हाइट हो जाएगी हमारी, हाइट क्या हो जाएगी, हाइट हो जाएगी हमारी 100 माइनस एक्स मीटर। ठीक है, और इनिशियल वेलोसिटी तो हमें पता नहीं है, इनिशियल वेलोसिटी हमारी कितनी हो गई, 0। टाइम भी हमें नहीं दे रखा, टाइम हम बाद में निकालेंगे तो टाइम भी नहीं दे रखा। तो हमें ये पता है कि एक्सीलेशन ड्यू टू ग्रेविटी कितना होता है हमारा, 9.8 मीटर सेकेंड स्क्वायर होता है। तो अब हम क्या करेंगे, हम फॉर्मूला पुट करेंगे। क्या करेंगे, हम फॉर्मूला पुट करेंगे। तो नाउ अब हमारा फॉर्मूला लिखा है h equal to U T plus one upon two G T का स्क्वायर। तो हम क्या करेंगे, हमें पता है कि हमारा जो हाइट था वो हाइट कितना था, 100 माइनस एक्स, यही माना था हमने, एक्स ही तो माना था। और इक्वल टू you कितना था हमारा, यू यानी इनिशियल वेलोसिटी कितना था, 0 था, वो हमें दे ही नहीं रखा है। टी कितना था, टी हमें दिया ही नहीं है, हमें निकालना है, इसके बाद हम निकालेंगे। तो हमारा टी मल्टीप्लिकेशन हो गया, प्लस फॉर्मूले में क्या था, वन अपॉन टू, तो हम लिखेंगे वन अपॉन टू। जी हमारा कितना है, जी हमारा है 9.8, ठीक है। और फिर उसके बाद क्या था, 9.8 के बाद क्या था, टी का स्क्वायर। तो टी का स्क्वायर क्या आ जाएगा, टी मतलब टाइम, तो टाइम तो दिया नहीं, तो हमने लिख दिया टी का स्क्वायर, यही है हमारा। फिर उसके नीचे हम क्या करेंगे, उसके नीचे आएगा 100 माइनस एक्स इक्वल टू, फिर आएगा जो हम पूरा कैलकुलेशन करेंगे तो वो आएगा फोर अपॉन नाइन टी का स्क्वायर। क्यों आएगा, क्योंकि ऊपर क्वेश्चन में क्या था, ऊपर को ऊपर हमने यही तो लिखा था कि zero multiply T plus one upon two multiply nine point eight multiply T square, यही तो लिखा था हमने। अब 2 से हम इसको काट काटेंगे तो टू फोर ज़ा एट पॉइंट और एटीन वन कैंसिल वन कैरी इधर गया तो एटीन, तो यानी नाइन हो गया, तो आ गया ना 4.9, तो ये आ गया हमारा 4.9। तो ये वाली इक्वेशन तो हमारी क्या बनी, ये वाली इक्वेशन बनी हमारी वन इक्वेशन। अभी तो हमारा ये इतना निकला। अब हमारी सेकंड इक्वेशन में हम क्या करेंगे, सेकंड इक्वेशन में हम टाइम निकालेंगे। क्यों, हमें टाइम भी तो नहीं दे रखा है, हमें टाइम भी निकालना है। तो the stone projected vertically upward, यही था। तो हमारा जो वर्टिकली अप, अपवर्ड में स्टोन फेंका गया था उसकी हाइट कितनी थी, उसकी हाइट थी एक्स, हमने यही माना था। और हमारी इनिशियल वेलोसिटी उसकी कितनी थी, उसकी इनिशियल वेलोसिटी थी 25 मीटर सेकेंड, और टाइम तो हमें दिया ही नहीं है। एक्सीलेशन ड्यू टू ग्रेविटी कितना होता है, वो होता है 9.8 मीटर सेकेंड स्क्वायर, यही होता है, और उसको माइनस में लेंगे। तो अब हम फॉर्मूला पुट करेंगे, फॉर्मूला हो जाएगा हमारा S equal to U T plus one upon two G T G T और स्क्वायर। तो हम अब इस फॉर्मूले में क्या करेंगे, सारे नंबर को पुट कर देंगे, ठीक है। तो चलिए हम करते हैं इसको। तो क्या आएगा हमारा, हमारे फॉर्मूले में क्या आएगा, एस था तो एस तो कुछ नहीं है तो हम उसको लिखेंगे एक्स इक्वल टू यू हमारा कितना था, यानी इनिशियल वेलोसिटी इसमें कितनी है, इसमें इनिशियल वेलोसिटी दूसरे स्टोन में दे रखी, कितनी दे रखी, 25 दे रखी। टी हमें नहीं दे रखा तो हम टी को ऐसे लिखेंगे, प्लस वन अपॉन टू है, ठीक है। जी कितना दे रखा था, जी हमें है, जी आ रखा है, एक्सीलेशन ड्यू टू ग्रेविटी कितना है, माइनस नाइन पॉइंट एट, और साथ में क्या है, टी का स्क्वायर, तो टी तो हमें दिया ही नहीं है, हमें तो टाइम निकालना है इसमें, तो हम टी का स्क्वायर लिख देंगे, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब आगे हम करेंगे x का x इक्वल टू 25 का 25, ठीक है, 25 को t से मल्टीप्लाई किया तो 25 और साथ में आ गया t माइनस, अब ये क्या है यहाँ पे one upon two multiply, uh, minus nine point eight, तो हम इसको यहाँ पे कट करेंगे तो हमारा कितना आएगा 4.9। तो यहाँ पे 25t है तो कितना आ गया 4.9 का t का स्क्वायर, यही आ गया। तो ये हमारी हो गई सेकंड इक्वेशन, ठीक है। इसको अगर सही से देखना है तो सेकंड इक्वेशन हमारी ये हो गई, ये लिखा है मैंने x equal to twenty five t minus four point nine का t का स्क्वायर और हो गई सेकंड इक्वेशन, ठीक है। अब हमारे पास फर्स्ट इक्वेशन भी है और सेकंड इक्वेशन भी है, तो हम उन दोनों इक्वेशन को क्या करेंगे, प्लस करेंगे। On adding equation first and second we get, तो हम दोनों इक्वेशन को करेंगे तो क्या आएगा, दोनों इक्वेशन को करेंगे तो हमारा आएगा 100 माइनस एक्स, अभी हम पहले जो फर्स्ट इक्वेशन का वो आया जो लेफ्ट हैंड साइड में था, सेकंड इक्वेशन का क्या आया था, सेकंड इक्वेशन का था एक्स, तो प्लस में आएगा, इक्वल टू फर्स्ट इक्वेशन का क्या आया था आंसर 4.9 टी का स्क्वायर, और सेकंड इक्वेशन का क्या आया था 25 के आगे प्लस था तो प्लस आएगा t twenty five t minus four point nine का टी का स्क्वायर, ये आ गया। अब 100 का यहाँ पे 100 आया इक्वल टू यहाँ 25 का टी, यहाँ टी इधर आ गया, मतलब इन सबको हमने क्या करा, सॉल्व करा। टी हमारा लेफ्ट हैंड साइड आ गया और 100 यहाँ पे राइट हैंड साइड में चला गया, 25 उसके नीचे आ गया, हमने इसको कट किया तो टी हमारा आ गया 4 सेकेंड, ये है, ठीक है, ये आ गया हमारा 4 second. Thus the two stones will met after a time of 4 second, ठीक है।
अब हम क्या करेंगे, now from equation 1 we get, अब हम इक्वेशन 1 में जाएंगे जिसका हमारा आंसर कितना आया था, हमारा आंसर आया था 100 minus x equal to 4.9 T square, यही आया था। अब उसमें टी था, टी हमारा कितना निकला है, टाइम हमारा निकल गया 4। अभी तो सेकंड इक्वेशन में निकला कि टाइम हमारा कितना निकला, 4 सेकंड निकला। तो अब जहां हमने एक्स लिखा था, हमने पहले क्या किया था, एक्स ही तो लिखा था कि हम उसको एज्यूम कर रहे हैं कि 100 माइनस एक्स, तो हमें अभी एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो जहां पर एक्स लिखा था 100 minus x equal to 4.9 T का स्क्वायर, यही था पहली इक्वेशन हमारी। तो हम 100 को 100 लिखेंगे, माइनस को माइनस, एक्स की एक्स है तो हम एक्स को एक्स लिखेंगे इक्वल टू 4.9 का 4.9 और टी यानी टाइम, टाइम हमारा निकला कितना निकला 4, तो हम लिखेंगे 4 का स्क्वायर, ठीक है। फिर 100 माइनस एक्स 4.9, 4 का स्क्वायर हो गया 16, ठीक है। अब क्या, अब क्या होगा, अब होगा 100 minus x equal to 4.9 multiply 16, कितना हो गया 78.4, 78.4 आ गया। अब क्या होगा, 78.4 हो गया तो 100 का 100, हम 78.4 को लेफ्ट हैंड साइड लेके चले जाएंगे तो वो माइनस में हो जाएगा 78.4, और x को हम राइट हैंड साइड ले जा लेंगे, तो जब राइट हैंड साइड ले जा लेंगे तो x तो माइनस में था वो क्या हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा, तो x। अब दोनों को, इन दोनों को माइनस करा तो कितना है 21.6 इक्वल टू एक्स। यानी इसका क्या मतलब है, इसका मतलब है thus the two stone will met at a height of a 21.6 meter from the ground, ठीक है। यानी दोनों स्टोन आपस में कब और क्या कहाँ मिलेंगे, कौन सी हाइट में मिलेंगे, 21.6 मीटर फ्रॉम द ग्राउंड। तो ये था आंसर किसका, क्वेश्चन नंबर 17 का। ओके, अब है question number 18। Ball thrown up vertically return to the thrower after a 6 second find. A question है the velocity with which it was a thrown up, यानी तीन चीजें पूछी गई है हमें क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर 18 में ए बी सी। तो अभी हम पहले एक ही बात करेंगे कि क्वेश्चन में पूछा गया है एक बॉल है उसको ऊपर से थ्रो किया गया है, 6 सेकंड के बाद वो बॉल बॉलर के हाथों में आ जाएगा। क्या है, एक बॉल है, हम उसे क्या कर रहे हैं, ऊपर से नीचे को थ्रो कर रहे हैं। जैसे ही हम उसे ऊपर से नीचे को थ्रो कर रहे हैं तो नीचे जो बॉलर है वो उसके हाथों में क्या आ जाएगी, वापस आ जाएगी।
अब जब वो वापस आ जाएगी तो क्वेश्चन ए में पूछा गया है कि इनिशियल वेलोसिटी पूछी ही गई है, उस बॉल को थ्रो किया गया था, मतलब इनिशियल वेलोसिटी पूछी गई है किसमें, क्वेश्चन नंबर ए में। तो देखिए इसका आंसर क्या है। गिवन आंसर है given the ball thrown up vertically return to the thrower in 6 second, the means that the ball will take half of its time, that is six upon three, three second to go from the maximum height and return to the thrower. मतलब हमें ये पता है, पता होता है कि जितना टाइम उसे ऊपर जाने में लग रहा है उस बॉल को, उतने ही टाइम में वो वापस भी आएगा। मगर हमें क्वेश्चन में क्या बताया गया, क्वेश्चन में हमें बताया गया है कि जो वो बॉल है वो ऊपर जब गई और फिर वो नीचे भी आई तो उसका टोटल टाइम कितना लगा, 6 सेकेंड लगा। तो हम इसको करेंगे 6 सेकेंड को 2 से डिवाइड कर देंगे। जब हम इसे 2 से डिवाइड कर देंगे तो यानी आंसर कितना आएगा, 3 सेकेंड। यानी 3 सेकेंड में वो ऊपर गई है और 3 सेकेंड में वो नीचे आई है। क्या बॉल, क्या कहा गया है, एक ग्राउंड है, उस ग्राउंड में जब बॉल है, बॉल को ऊपर से थ्रो किया गया तो 6 सेकंड के बाद वो बॉल थ्रोअर के हाथों में आ गई। यानी जैसे ये बॉल है, इस बॉल को ऊपर किया फिर ऊपर से वो नीचे भी गई, तो दोनों टाइम पे, दोनों टाइम पे उसका कितना समय लगा, टोटल टाइम उसका 6 सेकंड लगा। यानी वो जब ऊपर गई तो वो 3 सेकंड में गई और जब वो नीचे आई तो तभी भी वो 3 सेकंड में आई। क्या किया हमने, 6 को 2 से डिवाइड ही तो किया, यानी हाफ किया, तो हमें पता चल गया कि हमारा जो टाइम है वो कितना है, 3 सेकंड है। अब क्या है, इनिशियल वेलोसिटी पूछी जा रही है इस क्वेश्चन में, यानी ए वाले क्वेश्चन में। फाइनल वेलोसिटी 0 है, क्योंकि, क्योंकि वो जाएगा, वो फाइनल वेलोसिटी क्या हो जाएगी, वहाँ पे 0 हो जाएगी। जब वो वहाँ पहुंचेगा तो क्या हो जाएगी, फाइनल वेलोसिटी 0 हो जाएगी। टी हमें दे रखा है, यानी टाइम हमें दे रखा, कितना दे रखा, 3 सेकेंड दे रखा है। Acceleration due to the gravity कितना है, एक्सीलेशन ड्यू टू ग्रेविटी हमें पता है कितना होता है, 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है। तो अब हम क्या करेंगे, हम उसको क्या करेंगे, फॉर्मूला लिखेंगे। फॉर्मूला क्या लिखेंगे, v minus u equal to G T. तो v क्या है, v तो हमसे पूछी गई है, तो हम v को v लिखेंगे इक्वल टू u, u है प्लस g कितना है, g था हमारे पास 9.8, मगर हम उसे किस में लिखेंगे, माइनस में लिखेंगे। ठीक है, टाइम हमें कितना दे रखा है, 3 दे रखा है। तो क्या आएगा आंसर, जो v था, v क्या था, इनिशियल वेलोसिटी था तो, तो वो 0 था, u हमें नहीं पता, प्लस प्लस माइनस क्या हो जाएंगे, माइनस हो जाएंगे। 9.8 को मल्टीप्लाई करेंगे 3 से तो कितना आएगा, 29.4 आएगा, और u हमारा लेफ्ट हैंड साइड चला जाएगा तो ये कितना होगा, 29.4 मीटर पर सेकेंड होगा। तो thus the velocity with which the ball was thrown up is 29.4 metre per second, यानी 29.4 मीटर पर सेकेंड के साथ उस बॉल को ऊपर फेंका गया था। ठीक है, ये तो हो गया ए क्वेश्चन की बात। अब इसी क्वेश्चन में बी भी क्वेश्चन पूछा गया। बी क्वेश्चन का मतलब है calculation of the maximum height reach, मतलब जब वो बॉल ऊपर आ गया तब उसकी हाइट कितनी थी, आपको ये बताना है।
तो फिर हम फॉर्मूला में सारा पुट करेंगे। क्या है formula? V square equal to U square plus two G H. तो v कितना दे रखा? V हमें जीरो दे रखा तो उसका जीरो स्क्वायर हो जाएगा। U कितना निकला अभी हमारा? U निकला हमारा 29.4। क्वेश्चन में, अ, स्क्वायर है तो उसको स्क्वायर लिख देंगे, प्लस टू का टू, g हमारा कितना है माइनस नाइन पॉइंट एट, और h मतलब हाइट है तो हाइट तो हमें निकालनी, तो हमने h को h लिखा। फिर हम क्या करेंगे, हम इसमें सारे फॉर्मूला को पुट करके क्या करेंगे, आंसर लिखेंगे। जीरो आया इक्वल टू 29.4 का जो स्क्वायर है उसका स्क्वायर निकाला तो कितना आया 864.36, ठीक है। अब प्लस माइनस माइनस हो गया, टू को मल्टीप्लाई करेंगे 9.8 से तो कितना आएगा 19.6, और साथ में क्या था एच था, ठीक है। अब 19.6 तो जीरो का zero equal to eight six four point three six minus nineteen point six को मल्टीप्लाई करेंगे एच से तो कितना आएगा 19.6 एच। एच को हम क्या करेंगे, जो 19.6 एच है उसको हम लेफ्ट हैंड साइड ले जाएंगे तो कितना आएगा 19.6 एच इक्वल टू 864.36, ये आएगा। अब फिर उसके बाद क्या आएगा, एच को हम लेफ्ट हैंड साइड ही छोड़ देंगे इक्वल टू 864.36। एच के साथ क्या था 19.6 था तो वो नीचे आ जाएगा, और जब एच को हम लेफ्ट हैंड साइड छोड़ देते तो वो क्या आ जाता है, नीचे आ जाता है। फिर हम इसको सही से कैलकुलेट करेंगे और आंसर आएगा हमारा 44.1 मीटर, यानी the maximum height reach by the ball is 44.1। अच्छा, अगर आप यहाँ पे पूछो कि 9.8 के साथ हमने माइनस क्यों लिखा है, क्यों लिखा है, हमें इनिशियल वेलोसिटी पता है वो 29 पॉइंट मीटर पर सेकंड स्क्वायर है, और फाइनल वेलोसिटी भी पता है कि वो जीरो है, ग्रेविटी पता है कि वो क्या है 9.8 है, माइनस क्यों लगाया है क्योंकि वो ऊपर जा रहा है, तो हमें ठीक है, तो इसलिए इसका आंसर क्या आ गया हाइट का 44.1 मीटर। अब क्वेश्चन में सी में क्या पूछा गया है, क्वेश्चन सी में पूछा गया है पोजीशन आफ्टर 4 सेकंड, मतलब 3 सेकंड के बाद जो 4 सेकंड होगा उसमें बॉल नीचे आना शुरू करेगा, तो 4 सेकंड के बाद उसका डिस्टेंस कितना होगा आपको ये बताना है। चलिए इसे फिगर से बताते हैं। फिगर में देखिए, जैसे ये है ग्राउंड, ठीक है, आपकी बॉल क्या पूछा गया है कि 3 सेकंड के बाद जो 4 सेकंड होगा उसमें बॉल क्या होगी, नीचे आना शुरू करेगा। तो जब वो नीचे आना शुरू करेगा तो 4 सेकंड के बाद उसका डिस्टेंस कितना होगा। माना ये जो, जो, अ, फेंका गया बॉल था वो कितने सेकंड में ऊपर गया था, 3 सेकंड में ऊपर गया था। उसकी हाइट कितनी निकाली थी हमने, 44.1 निकाली थी। अब जब ये बॉल को हम ऊपर थ्रो कर रहे हैं तो वो बॉल नीचे भी तो आएगी, जब वो नीचे आई तो यानी तो 3 सेकंड में तो ऊपर गई, अब जब वो नीचे आई यानी नीचे शुरू का जो सेकंड था वो क्या था, 4 सेकंड था। उस 4 सेकंड में उसमें जो बॉल जब नीचे आना शुरू करेगा तो 4 सेकंड के बाद उसका डिस्टेंस कितना होगा आपको ये बताना होगा। तो जैसे हमने इसको पॉइंट दे दिया बी, इसको नाम दे दिया ए। अब यहाँ का जो डिस्टेंस होगा आपको ये डिस्टेंस आपको बताना है कि ये कितना होगा, ठीक है, ठीक है। तो जिसमें हम क्या करेंगे, जो बॉल है जब वो नीचे गिरी है तो उसमें कितना, कितना बोला है उन्होंने, यानी थ्री सेकेंड के बाद कितना हुआ, फोर सेकेंड। तो फोर सेकेंड को हम माइनस करेंगे किससे, थ्री सेकेंड से। फोर सेकेंड को हम माइनस करेंगे थ्री सेकेंड से, तो हमारा टाइम कितना निकलेगा, हमारा टाइम निकलेगा वन सेकेंड, ठीक है, वन सेकेंड निकलेगा। और उसमें इनिशियल वेलोसिटी ज़ीरो लेंगे क्योंकि वो नीचे आएगी, बॉल तो ज़ीरो हो जाएगा। फाइनल वेलोसिटी हमें नहीं पता है, टाइम पता है, टाइम कितना हो गया कि वन सेकेंड हो गया। Acceleration due to the gravity हमें पता है कितनी है, नाइन पॉइंट एट है, ठीक है। तो अब हम इसको सही से आंसर करते हैं। सही से आंसर क्या करेंगे कि हम इसमें पुट करेंगे क्या फॉर्मूला, फॉर्मूला क्या था, फॉर्मूला है S equal to U T plus one upon two G T का स्क्वायर। तो ठीक है, तो हम क्या करेंगे, इसमें सारे नंबर को पुट करेंगे। क्या पुट करेंगे, हम लिखेंगे एस का एस इक्वल टू, हमें यू हमें पता नहीं है तो ओ ज़ीरो लिख दिया, मल्टीप्लाई टी का T plus one upon two multiply nine point eight, और टी हमारा कितना निकला है, वन निकला है, तो वन का स्क्वायर। जब हम इसको काटेंगे तो हमारा आंसर कितना आएगा, फोर पॉइंट नाइन मीटर आएगा। इसका हम सही से जो आंसर निकालेंगे, सही आंसर मतलब जो हमारा बी क्वेश्चन में क्या पूछा गया था कि हमें क्या पूछा गया था कि जब वो बॉल ऊपर आ गया तब उसकी हाइट कितनी होगी, तो हाइट कितनी निकली थी, फोर्टी फोर पॉइंट वन निकली थी। और अब ये जो सी क्वेश्चन था, सी क्वेश्चन में कितना था कि डिस्टेंस कितना लेगा, तो उसका भी आंसर निकालना है। अभी हमने सही से आंसर कहाँ निकाला, अभी तो हमने एस की ही यूनिट निकाली, वो कितनी है फोर पॉइंट नाइन मीटर। तो दोनों को माइनस करेंगे तो वो कितना आएगा, इन दोनों को माइनस करके आंसर कितना आएगा, थर्टी नाइन पॉइंट टू मीटर, यानी thirty nine point two metre above the ground after four second. ये होगा आंसर क्वेश्चन नंबर एटीन का, ठीक है। अब किसकी बारी आई, अब बारी आई क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में पूछा गया है, in what direction does the buoyant force on an object immersed in a liquid act. मतलब एक पर्टिकुलरली ऑब्जेक्ट है उसको एक लिक्विड में इमर्ज किया गया है, तो बायोन्ट फोर्स किस डायरेक्शन में लगेगा आपको ये बताना है। तो आंसर क्या है, आंसर है the buoyant force an object immersed in a liquid act in the vertically upward direction. In other words, buoyant force act in a direction opposite to the direction in which the weight of the object act. पहले तो हम ये देखते हैं कि बायोन्ट फोर्स किसे बोलते हैं। बायोन्ट फोर्स किसे बोलते हैं, जब हम किसी ऑब्जेक्ट को लिक्विड में डुबोया जाता है, माना मैं किसी चीज़ को पानी में डुबो रही हूँ तो लिक्विड उस ऑब्जेक्ट पर ऊपर की ओर क्या लगाती है, फोर्स लगाती है। तो उस फोर्स को क्या कहा जाता है, उस फोर्स को कहा जाता है बायोन्ट फोर्स।
अब देखते हैं इसका आंसर क्या था कि उस वो जो फोर्स होता है वो किस डायरेक्शन में जाता है। तो क्या होगा, जो बायोन्ट फोर्स है वो वर्टिकली अपवर्ड डायरेक्शन में काम करता है और बायोन्ट फोर्स की डायरेक्शन ऑब्जेक्ट की डायरेक्शन से अपोजिट होती है, यानी वो कौन सी डायरेक्शन में हो रही है, अपोजिट डायरेक्शन में हो रही है। ये था क्वेश्चन नंबर 19 का आंसर। आई होप आपको ये आंसर पसंद आया होगा और अगर पसंद आया होगा तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और आप अगर चैनल में न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी करिए। Thank you.